कमाल का देशे साथ, पीज़ा इस देश में तीस मिनिट में घर पे आता है, तीस मिनिट में नहीं आए तो पैसे वापस कर देते हैं, आप पुलिस वालों को बुला के देखिए, ये वो देशे जहां पे 8% में आपको कार का लोन मिलता और 12% एजूकेशन लोन के देने पड़ आज इस अफसर पर इससे बढ़िया पंक्तिया मुझे याद नहीं आती, क्या बढ़िया बात कहते हैं, कभी सल्मान के बालों, कभी कट्रेना के गालों पे मर गए, कभी चुम्बन, कभी चेहरे, कभी चालों पे मर गए, ऊपर बैटके भगत सिंग भी कहते होंगे, यार इस लोग हाँ भर रहे हैं, इससे ये जाहिर नहीं हो जाता कि उन्होंने देखा है, और इससे ये भी जाहिर नहीं हो जाता कि उन्हें पता है, इससे ये जाहिर होता है, कि आदमी समझदार है, और सामने वाले को ये जताना जानता है, कि मैं जानता हूं, तो टेक्सस में, ह यूस्टरिन शहर में जब मैं काव़पाट कर रहा था और कावपाट करने के बाद जब मैं बैठा तो दरागिदा जैसे लोग मिलते हैं आके मिले और कहने लगे माइक पे खड़ो के बहुत चलाते हो कि हमारा एंदुस्तान ऐसा है हमारा मुलक ऐसा है हमारा देश वैसा है आखर तम्हारे देश में रखा क्या है यकिन मानिये मेरे मन को बहुत चोट पहुँची बहुत पीड़ा हुई मेरी जगे आप होते हैं तो आपको भी चोट पहुँची बहुत पीड़ा होती लेकिन मेरा दर्द सुनना साब मुझे चोट इसलिए नहीं पहुची कि उसने मुझे ये कहा कि तम्हारे मुलक में क्या रखा है मुझे पीड़ा इसलिए हुई कि कहने वाला लड़का खुद एक हिंदुस्तानी था जो सारी उम्र यहां पला यहां बड़ा इसकी माटी मेरा जिसकी शिराओं में हिंदुस्तानी पिता का रख और जिसकी धमनियों में हिंदुस्तानी मा का दूर बेता हो वो किसी दूसरे मुलक में जाके अपने ही मुलक वाले से ये कहे एक हिंदुस्तानी जब दूसरे हिंदुस्तानी से ये कहे कि तेरे हिंदुस्तान में क्या रखा है तो चोट पहुँशना स्वाभविक था तब मुझे महाकवी कनयालाल सेथिया जे की एक कहानी याद आई और उस कहानी को मैंने कविता की आत्मा बनाया क्यों मुझे पीड़ा पहुची क्यों मुझे कविता लिखनी पड़ी कनयालाल जे लिखते हैं कि लोहा और सोना हापस में बात कर रहे थे तो लोहे ने सोने से सवाल किया कि यार तु सोना है मैं लोहा हूँ हापस में बात चीच चुरू हो गई तो सोना लोहे को कहने लगा कि यार लोहार तुझे बनाने के पहले ठोकता पिटता है सोनार मुझे बनाने के पहले ठोकता है आप पढ़े लेके लोग है आज में तपा के ठोका जाता है लेकिन जब तुझे लोहार ठोकता पिटता है तो तू बहुत आवास करता है मैं तो चुप रहता हूँ ऐसा क्यों लोहे ने जो जवाब दिया मेरे कविता की जमीने लोहे ने का तू ठीक कहता है सुने सुनार पिटा है तुझे लोहे की हतोरी से तो तेरी कुछ नहीं लगती मैं लोहा हूँ मुझे जिससे पीटा जाता है वो लोहा है और जब अपना अपने को पीटा है तो चीख तो निकलती है मेरी कविता अपने ने अपने को पीटी गई चीख की कविता है जब एक हंदुस्तानी दूसरे हंदुस्तानी को ये कहे कि तेरे मुलक में रखा क्या अरो उन्हीं मालूम क्या है कि मेरे मिलक में है क्या हमारे मुलक में मधू कोड़ा है वाँ वाँ है एक भी लीडर ऐसा सूरिय वंच्शी 38 वर्ष की उमर में 4000 करोड आप यकीन मानिये कभी जिंदगी में 4000 करोड रुपे मिल जाएं तो यकीन मानिए इस जन में मुझे गिन के दिखा देना आप गिन नहीं सकते यह हिंदुस्तान यह हमारा देश है हमारे हाँ कमाल की चीज़ है हमारे मुलक में क्या रखा है बहुत जबरत जैसे आपके हिंदौर का ट्रेफिक मैं अभी एरपोर्ट से आ रहा राजवाड़ा के आगे मेरी कार के आगे आदमी हाथ साइकल पर यूं किया फिर यूं कर दिया मैंने का इसका चाह मतलब बोले पहले मुड़ना था पर केंशिल कर दिया अब कर लो आप क्या कर लो यह अपने इंडिया में हो सकता है कार में आगे एक औरत लिए में हाथ निकाले भी मैं नकाता हूँ में अफंक मुलना होगा आदे गंटे तक मुडी ही नहीं सुखा रही था यह अपने मुल्क में होसकता है फार ये मुल्क फार से करता ह Iya श्रुका में और एक ललका मुझ?" तुडत करता है सब्सक्राइब घो लेकिन याद करने कोशिश को अमेरिकन परवार में लगा घर में आया और आपने पिता से कहने लगा ओंडाज दे खुम अनगे नियुक्त अप जो आया इस वायागा गर्लफ्रेंड यह सुखा गरस्टेला का तो ऐसे शब्द सुनने में बड़ा अच्छा लगता है पिता बोले ओक ओके डूंट गट टेंस जिस तिंग शी वसे नाउंसें चेंज इट और मैंने का गजब का बाप है कितना सपोर्टिव फादर अपने बेटे को खुद कह रहा है कि सारी चिंता है हटा और दूसरी लड़की मैं आपके जनर्ल लॉलिश को परणाम करना चाहता हूँ और जिस भाशा की अशोग भाई साब बात कर रहे थे हिंदी साहित आपका बरसों तक रिणी रहेगा आपने जो शब्द सुपा है समवेट स्वर में सेखों लोगों ने जो एक साथ कहा है पता मैं किसी और शब्द का भी प्रयोक कर लेता लेकिन जब आपने कह दिया तो मैं इसी वैसे अच्छा एक बात है इस शब्द का कोई तोड़ भी नहीं है होई नहीं सकता जो परिश्रम जो मेहनत जो पसीना पताने में है वो किसी और शब्द में आई आप पताने मैं मतलब आप प्रक्रिया नहीं समझें मैं शब्द की बात कर रहा हूँ वो किसी और शब्द में आई नहीं सकती मैंने अंग्रेजों को का तुम हमारा क्या खाके मुकाबला करोगे बताओ तुम ने हमारी जोड के शब्द लियाओ बस बोले क्यों मैंने का तुम चेहरे को अंग्रेजी में क्या कहते है बोले फेस मैंने का थो बिरे को बताओ बोले पत्नी को अंग्रेजी में क्या कहते है कर दो कि अब जवाइफ मेंने का लो गई मैंने का तुम मुकाबला करेगे समारा तुम मुकाबला करके बता-दे तुम junior एकला मैं था उन्हें है क्या हा तुम खुश्च पिए पर क्या बोल हिए बने का बस्जिंक में बेडिस्क प्यों 25 ब्रोड जब करी नहीं सकता, धिर मैंना हमारी पत्नी रोज वेट के आए एक वाक्य बोलती है तो उसका अंग्रे जी महनुवाद करें आम गुलाम हो जाओँ तेरा। Πोले क्या बोलती हैं मैंन का बोलती हैं मेनने से शादी करकित मैं करम ठोक लिए मैं ने का ला करम और ठोग तरह बाप अंगरे जिमिने ला सकता करम और ठोग मैं चाहता हूँ हमारे हिंदी भाशा के संबाद में एक बाल जो अद्बुद भाशा है स्वागत थे स्वागत थे कर ले कोई मुकाबला हमारा क्या करेगा बोले पत्नियां ऐसे बोलती है मैंने का तू तो अन्वाद करके बताते है इसका हमारी ट्रकों के पीछे लिखा रहता है ट्रक नहीं है मेरे जिगर का फूल है और माल उतना ही भरूँगा जितना गौवर्मेंट का रूल है मैंने का कर जिगर के फूल का ट्रांसलेशन क्या लिखा एक फ्लावर अफ लिवर और मैंने का तुम्हारी भाशा का जो हम इस्तेमाल करते हैं वो तो किसी का बाप नहीं खर सकता मैंने का इंदूर मैं इंदूर इतना हाता हूं कि में और बहुत प्रीज़ शेहर है तच करता चलो यह हम कर सकते है हमारी बहाशा का सारी दुन्या बहाशाओं को जो उमने हाथ पैला के बुलाया है और जो उसे सहार्द पूर्ट सुइकार करके जो मोहबबग दिया आगे कोई दे सकता है तो यह तो कमाल है कमाल का पाप है खुद ही कर रहा है सारी चिंता हाटा मैंन का है खुदा मुझको भी है अमरीका भेज़ देता तो तेरा क्या जाता खुले हाम चिंता है हटाते मज़े से लोकियां घुमाते वरना हिंदूस्तान में हमारे पिता जी वो सुबह दुपह शाम तीन बार तो इसलिए कूटते हैं कि बताना होता है मैं तरह बाप हूँ यह इंडियन बाप इस मामले में बहुत जालिम होता है उसे सिर्फ कूटने का बहाना चाहिए गर में निकर पहन के क्यों बैठा है कूट दिया पहन पहन के बैठा है फिर ठोक दिया नई पहन कुछ नहीं पहना तो फो ठोक नहीं था फिर तो तब हमारे मुझे सुरेन जी याद आते हैं वो बहुत बल्या बात कहते हैं सुरेन जी कहते हैं कि जितने नाराई मनलबा अमेरिका में आपको मालों बच्चों को अगर आप पीट दो तो 9-1-1 पे कॉल करके चुरन पुलिस आप बच्चों को पीट नहीं सकते पीट था ही बाप गिरफता एक इंदुस्तानी बाप ने ठोक दिया सुरन नाइन वन वन पे फोन किया अबुलाली पुलिस गिरफतार हुआ जैसे ही जल से छूटा बाप तीसरे ही दिन इंडिया की टिकेट कराई बेटे के साथ और दिल्ली हर बोट पे उतरते ही ने इस से ये जाहिर नहीं होता कि इस से ये जाहिर होता है कि एन आरा ही हर साल इंडिया हाथे के वाह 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 तो मैंने का या खुदा मुझको भी है अमेरिका भेज़ देता तो तेरा क्या जाता ये देखिए अलग किस्म की देश बगती है जो मैं प्रस्टूत कर रहा हूँ मैं आया था जब अशोग जी एक बहुत बड़ी बात कर रहे थे विर्दस के कवें ने एक हिच जमी भी नहीं चोड़ी जाहा है जंडा नहीं गाला हूँ उनकी देश बगती थोड़े अलग किस्म की होती है अचा वो जंडा गलता पाकिस्तान पर ही है चाहे वो रावल पिंडी हो चाहे लाहोर हो चाहे कराची हो जो आउठक चाईना बहुत बदमासी कर रहा है उदर क्यूं नहीं गालते है तो तेरा क्या जाता, खुले हम मज़े से लोकियां घुमाते, मज़े से इतर उतर गुमाते, वरना हिंदुस्तान में हमारे पिता जी, उन्हें तो भगवान बचा है साथ, मुझे भी अमरिका भेज़ देता, तो मज़े से जिन्दगी के रंगी नहीं आउठा, अच्छा, दूसरे अमरिकन परवार का, और तो और भी दमदारे गलोकिया है, और अपने मा से कहने लगी, अपने हमाँ से कहने लगी, अपने हां तो पिक्चर में ऐसे डायलोग आ जाय तो लाइट चली जाती है, और ये देश कितना एडवांस है, हम इनसे कितना पीछे है, कितना नीचे, मुझे भी अमरिका आ जाना चाहिए, और जिन्दगी के मज़े उठाना चाहिए, अब यहां से वह बात शुरू करता हूँ, जिसके लिए कविता लिकी, मुझे भी अमरिका आ जाना चाहिए, और जिन्दगी के मज़े उठाना चाहिए, ये बात मैंने वहां रहने वाले एक बज़रुग जोड़े को बताई, तो उन्हें बहुत दीरे से मेरा कंदा थपथपाया, ये बात कि मुझे भी अमेरिका आ जाना चाहिए और जिंदे की मज़े उठाना चाहिए ये ये बात मैंने वहाँ एक रहने वाले बुज़ जोड़े को सुनाया तो उन्हों बहुत दीरे से मेरा कंदा थपतपा और कहने लगे बेटा ये बाते ये रोश्णी ये चमक ये दमक लगती बहुत सची है और लगती भी खूब अच्छी है अरे तुम्हें क्या मालूम उपर से हस्ते हम भीतर कितना पिस्ते हैं इन आखों से आसु रिस्ते हैं अरे तुम्हारे मुल्क में और कुछ नहीं होगा पर वहां सचे रिष्टे हैं वाह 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 बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत तुम्हारे मुल्क में वहां कुछ नहीं होगा पर ये रिष्टे हमारे मुलक में हो सकते हैं मित्रों ये रिष्टे हमारे मुलक में हो सकते हैं ये जो सम्मान की परंपरा बची है वो इसी देश में वाकी रह गए ये तब कहता हूं कि तुम्हारे मुलक में और कुछ नहीं होगा कि छोटा छिप जाएगा लेकिन बड़े के सामने सिगरेट नहीं पी पाता और बेहन बेहन जब विदा होती है ना तो आखों में आसुस अच्चे होते हैं और घर घर में पाउच होने वाले छोटे बच्चे होते हैं मित्रों यकिन मानिए एक बात इन कवियों के उपस्तिते में कहना चाहता हूँ जो चीज हमारे पास है शायद उसके होने का एहसास हमारे पास नहीं है मैं इस एहसास कराने के लिए आया हूँ कि हमारे पास क्या है जो दुनिया के पास हो नहीं सकता पूरी दुनिया के ग्लोब पे छोटे बड़े मिला के लगबग 183 देश है छोटे बड़े कर लेंगे जो यूँने कोई सदसे नहीं है तो 200-203 देश है बेरागीदा, अशोक जी जनकी कविता है सारी दुनिया में गुंजी है एक कवी होने के नाते, एक अभिनेता होने के नाते, सारी दुनिया में जाता हूँ और सारी दुनिया के देखने के बाद इनकी उफस्तिती में एक बात दावे से कहता हूँ पूरी दुनिया के ग्लोब पे होंगे 203 देश साहब लेकिन सिर्फ एक देश ऐसा है जहां बच्चे माबाब के पाउव चूते हैं वो देश हिंदुस्तान है दूसरा कोई देश नहीं है तब कहना चाहता हूँ यह इसी मुल्क में बचा है तब कहना चाहता हूँ कि बेश बिदा होती है न तो आखों में आसू सचे होते हैं और घरगर में पांट छूने वाले चोटे बच्चे होते हैं यह बात सुनके में सोचने लगा गे बात में दोस्टम है हम, हम तो सिर्व हम है हरे क्या नहीं है मेरे मुलक में बले आँखों में धुआ और चाहरों पे गुबार है दिली में गलूजी लंगी सरकार है जेब में कुछ पैसा उधार है ना चमक है, ना दमक है, ना रोशनी है, ना बेल्डिंग है, ना कार है मैं सारी चीज़ें स्वीकार करता हूँ कि मेरे देश के पास नहीं है की संबर्दी तराजू के एक पलड़े में रख दिजिए और तराजू के दूसरे पलड़े में मेरे देश का सिर्फ एक शब्द जो आपके घर आंगन में और आपके दिलों में ये शब्द सुनके अगर आपकी शिराओं में कहीं हिंदुस्तान बेहता हो तो यहां से लेकर मुझे बता देना कि मेरे देश के प्यास क्या है जो पूरी दुनिया के पास होने ही सकता है मैंने ये नहीं लिखा कि यहां सूरत सबसे पहले उकता है मैंने ये भी नहीं लिखा कि यहां घास की रोटी खाने वाले महाना प्रताफ हुए मैंने ये भी नहीं लिखा कि सिकंदर के सेनापती अपनी बेटी की डूली यहां दे जाते हैं मैंने ये भी नहीं लिखा किया पन्ना धाय स्वामी भक्ती में बेटा कटवा देती है मैंने ये नहीं लिखा कि हारी रानी शीश काट के थाली में रख देती है मैंने ये कुछ नहीं लिखा कि ये सच हम जानते हैं मैं तो सिर्फ एक पंग्ती कहता हूँ एक शुर्ण